Well Naagin6 में अब बहुत ही bada twist आने जा रहा है। ये तो हमें पता ही है कि 20 साल का गैप आने वाला है, 20 साल का एज गैप दिखाया जाएगा, टाइम लीप होने वाला है आगे 20 साल। लेकिन उसके पहले कुछ ऐसा होता है जो हमें इस हफ्ते देखने मिलेगा, जिससे कहानी किस तरीके से हो सकती है उसे हम अभी बैठे-बैठे प्रेडिक्ट करने की कोशिश करते हैं। आप देख रहे हैं fifafooz, मैं हूं आपकी होस्ट एंड दोस्त पिनाकी कर्णिक। बता दें नया प्रोमो जो है Naagin6 का इस हफ्ते का आउट हो चुका है और ये वाला जो प्रोमो है, इस प्रोमो में दिखाया गया है कि शिवजी के सामने प्रार्थना करते हुए नजर आ रही है प्रथा, जहाँ पे भगवान से प्रे कर रही है, उनसे हाथ जोड़ के दुआ मांग रही है कि प्लीज़ मेरी जो औलाद है वो जहाँ कहीं भी हो उसे नागलोक के परछाई से, साये से दूर रखो। यानी वो नहीं चाहती है कि उसकी बेटी जो है नागिन बने और नागिन की शक्तियाँ उसके पास आए, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें जो है आ, हो सकती है। जैसे शिवन्या भी नहीं चाहती थी कि शिवांगी जो है कभी भी नागिन बने, उसे वो नागिन बनने से दूर रखना चाहती थी। और अभी भी प्रथा जो है शिवजी के सामने प्रार्थना करते हुए नजर आ रही कि मेरी जो भी औलाद है प्लीज़ वो जहाँ कहीं भी है उसे नागिन के नाग नागलोक से जो है दूर रखा जाए। और यहाँ पे अब तक प्रथा को नहीं पता है कि उसके पास एक नहीं बल्कि दो दो संतान हैं, और ट्विन्स है उसके पास, और एक अनमोल और एक प्रार्थना। तो अब ये जो 2 घंटे का स्पेशल episode होने वाला है, तो क्या इसी episode में हमें लीप दिखाई देने वाला है? ये भी एक बड़ा सवाल सामने आ रहा है। क्या प्रथा के सामने उसके बच्चे कभी भी नहीं आएंगे जब वो छोटे होंगे? क्या उसके बाद प्रथा और ऋषभ को कोई और भी संतान होगी? ऐसे कई सारे सवाल जो है फिलहाल मन में आते हुए दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि प्रथा जो है उसे नहीं पता उसकी संतान कहाँ है और नागलोक से दूर रखना चाहती है। इसी वक्त प्रोमो में दिखाया जाता है दो बच्चियों के ऊपर एक बहुत बड़ा नाग होता है, जो बारिश गिर रही है, गाड़ी खराब हो चुकी है, इसीलिए ड्राइवर और उनके साथ जो धाइमा होती है I think वो गाड़ी रिपेयर कर रहे हो, तो बच्चों को you know एक एक प्लेस के नीचे रखा गया है, ऊपर जहाँ एक शेल्टर है कपड़े से बनाया हुआ, जिससे you know बारिश ना आए, कपड़ा प्लास्टिक जो भी है, लेकिन वो गिरने वाला होता है, ऐसा कुछ होता है वहाँ पे, तुरंत से वो नाग आ जाता है और इन दोनों बच्चियों को जो है शेल्टर देता है, बारिश में भीगने नहीं देता। तो विधि का विधान डेफिनेटली कुछ अलग होगा। प्रथा भले ही चाहे कि नागलोक से उनकी संतान दूर रहे, लेकिन ऐसा होने नहीं वाला। तो क्या आफ्टर द लीप ही प्रथा अपने बच्चियों को मिल पाएगी? क्या तब तक उसका और उसके बच्चियों का आमना सामना नहीं होगा? ये बड़ा सवाल मन में आता हुआ नजर आ रहा है। शायद इसके जवाब हमें इसी हफ्ते के वीकेंड पे मिले, सैटरडे को मिले, जो अब 2 घंटे का स्पेशल episode 7 से 9 आएगा। What's your take on it? Let me know in the comments. I'll see you guys soon.